भागो भागो, तूफान आ रहा है, जंगल में तूफान आ रहा है। भागो, सबको अपनी जान बचाना होगी, पहाड़ की दूसरी तरफ भागो।
हर तरफ हलचल थी। सभी पक्षी अपनी अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे थे क्योंकि जंगल में बहुत तेज तूफान आ रहा था। गुड़िया जल्दी उठो मेरी बेटी, हमें यहाँ से जाना होगा। मम्मा, भाई नहीं है, भाई तो नदी पर पानी पीने गया हुआ है। समय बहुत थोड़ा है, चलो आ मेरे साथ चलो। सबको इधर उधर भागता हुआ देखकर कुकू भी उड़ता है। वो अभी उड़ा ही था कि तूफान तेज हो जाता है। बारिश के साथ तेज हवा कुकू को एक तरफ धकेलती हुई अपने साथ उड़ा कर ले जाती है। मम्मा और गुड़िया बहुत मुश्किल से नदी पर आती हैं, मगर वहाँ तो कोई ना था।
चिड़िया जल्दी करो, सब पहाड़ों की दूसरी तरफ जा रहे हैं, जल्दी करो।
गुड़िया बेटी, कुकू कहाँ चला गया? उसे तो अभी अच्छे से उड़ना भी नहीं आता था। मम्मा, हम यहाँ बैठकर भाई का इंतजार करते हैं। नहीं बेटी, जब तूफान थमेगा तो फिर ही हम कुकू को ढूंढ सकेंगे।
मैं भी जा रहा हूँ, आप आ जाएं।
फिर चिड़िया अपनी बेटी को साथ लेकर दूसरे पक्षियों के पीछे उड़ जाती है। तेज बारिश में उड़ना तो बहुत मुश्किल था, मगर उन्हें अपनी जान तो बचाना थी। कुकू तेज हवा से उड़ता हुआ बहुत दूर निकल जाता है और फिर किसी दूर वाले जंगल में पहुंचकर वो एक पेड़ से टकराकर नीचे गिर जाता है। पहाड़ों की दूसरी ओर सब पक्षी एक गुफा में छुपे बैठे थे। सुबह से किसी ने कुछ ना खाया था, सब भूखे थे।
चिड़िया बहन चुप कर जाओ, तुम्हें देखकर गुड़िया भी दिल थोड़ा कर रही है।
ना जाने मेरा बेटा किस हाल में होगा।
अब तो बारिश और तूफान रुकने के बाद ही मालूम होगा कि कौन मरा है और कौन जिंदा।
गोरी कौवी अपने साथ भोजन की थैली भी उठा लाई थी।
मेरे पास थोड़ा सा भोजन है, जिसे भूख लगी है वो मुझसे भोजन लेकर खा सकता है।
कबूतर और तोते का परिवार गोरी से भोजन लेकर खा लेते हैं।
चिड़िया बहन, आप भी दो दाने खा लो, ऐसे भूखे पेट कैसी नींद आएगी।
तोते भैया, मेरा बेटा भी तो भूखा ही होगा। अगर मुझे पहले तूफान का मालूम होता तो मैं कभी अपने बेटे को नदी पर ना जाने देती। हौसला रखो चिड़िया, सब्र करो, जो भाग्य में हो वो होकर ही रहता है। सारी रात गुजर जाती है, सारी रात तेज बारिश होती है और तेज हवा चलती है।
दूसरे दिन सुबह कहीं जाकर बारिश रुकती है। कालू कौवा डरा हुआ गुफा से बाहर निकलकर देखता है।
आ जाओ, सब बाहर आ जाओ, तूफान थम गया है।
ये सुनना था कि सभी पक्षी गुफा से बाहर चले जाते हैं। मम्मा चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया कुकू की खोज में निकलती हैं। कुकू, कुकू बेटा, आप कहाँ हो? वो दोनों माँ बेटी घने जंगल में जाती हैं। पेड़ तो जड़ों से उखड़ चुके थे। वो दोनों थक हार कर एक टूटे हुए पेड़ के ऊपर बैठ जाती हैं। गुड़िया बेटी, हमारा कुकू कहीं नहीं है। शायद मेरा बेटा अब जिंदा नहीं रहा। चुप कर जाए मम्मा, चुप कर जाए। हम कमजोर पक्षी कर भी क्या सकते हैं? तूफान के आगे हमारा क्या जोड़। बुलबुल आंटी का बेटा भी पेड़ के नीचे दबकर मर गया है। शाम होने से पहले पहले मम्मा चिड़िया और गुड़िया घर लौट आती हैं। उनकी आस उम्मीद टूट चुकी थी। वो यही समझती हैं कि कुकू मर गया है, मगर कुकू बच गया था। वो तेज धूप में बैठा हुआ रो रहा था। वो एक अनजान जंगल में था।
मम्मा बहुत परेशान होंगी, मगर मैं घर भी तो नहीं जा सकता। मुझे तो रास्ते की भी कोई समझ नहीं है।
उसे भूख लग रही थी और थोड़ी ही दूर उसे चनों के कुछ दाने नजर आ जाते हैं। कुकू कुछ दाने खा लेता है। अब वो संभल चुका था।
मुझे वापस घर जाना होगा, जैसे भी हो मुझे अपनी माँ और बहन के पास जाना होगा।
फिर वो घर वापस जाने के लिए योजना बनाता है। वो बेरी के एक पेड़ से बेरी तोड़कर उनका रस निकालता है और एक कागज के टुकड़े पर अपने जंगल का मैप तैयार करने लगता है।
जंगल में पूर्व की तरफ बड़े पहाड़ थे और पश्चिम की दिशा में नदी।
फिर वो सूरज की तरफ देखते हुए अपने मैप को सीधा करता है।
यहाँ नदी के पास घना जंगल और साथ में खाली मैदान और फिर ये रही छोटी नदी।
ऐसे कुकू अपने जंगल का मैप तैयार कर लेता है।
अब मुझे उड़ना होगा।
कुकू वहाँ से उड़ता है। मम्मा चिड़िया और गुड़िया भी आज भोजन लेने चली जाती हैं।
चिड़िया बहन, जो हुआ उसे भूल जाओ, अपनी बेटी की खातिर खुद को संभालो।
हाँ हरियाली बहन, मुझे अपनी बेटी के लिए जीना होगा। मेरी बेटी अभी बहुत छोटी है। मम्मा, क्या भाई अब कभी लौट कर नहीं आएगा? नहीं बेटी, आपका भाई अब इस दुनिया में नहीं रहा। उदास मन के साथ मम्मा चिड़िया और गुड़िया भोजन की खोज में निकल जाती हैं। उड़ते उड़ते कुकू को कुछ समंदरी बगले नजर आते हैं। कुकू उनके पास जाता है।
अंकल, मैं रास्ता भूल गया हूँ, क्या आप इस जंगल के बारे में जानते हैं?
कुकू बगले को अपना मैप दिखाता है।
पहाड़, दूसरी तरफ नदी और ये मैदान। ऐसा जंगल तो सागर के साथ है, शायद मैं भूल रहा हूँ। नहीं छोटे पक्षी, मैं नहीं जानता, मैं आपको गलत दिशा का नहीं बता सकता।
कुकू वहाँ से आगे बढ़ता है। वो एक सिमत में उड़ना जानता था, इसलिए वो सीधा उड़ रहा था। वो ऊंचाई पर उड़ रहा था। उड़ते उड़ते वो सागर के ऊपर से गुजरता है। जब वो थक जाता है तो सागर में मौजूद एक टापू पर बैठकर थोड़ा आराम करता है। यहाँ तो तरह तरह के फल हैं, ऐसे फल जो मैंने पहले कभी नहीं खाए। फिर कुकू वहाँ से जीभ भर के मीठे मीठे फल खाता है और फिर से उड़ता है। उसे बहुत दूर मध्यम मध्यम से बादलों में छुपे हुए पहाड़ नजर आते हैं। वो पहाड़ देखकर बहुत खुश होता है। ये पहाड़ तो मेरे जंगल के ही लग रहे हैं। वो अपनी रफ्तार और भी तेज करता है। वो पहाड़ों पर पहुंच जाता है। ये जगह कुकू की देखी देखी थी, क्योंकि यहाँ तो वो अपनी मम्मा के साथ अक्सर आया करता था। मैंने कर लिया, मैंने कर लिया, वो रहा सामने कालू अंकल और गौरी आंटी का घर। वो थका हुआ तो था, मगर वो घर पहुंचकर ही आराम करना चाहता था। मम्मा, अब तो शाम हो गई, अभी तक लौट कर नहीं आया मेरा भाई। गुड़िया बेटी, अंदर आ जाओ, आपका भाई अब कभी नहीं आएगा। कुकू भी अपनी मम्मा और बहन को दूर से ही देख लेता है। वो मुड़ता है और दूसरी तरफ से पीछे से आकर अपनी मम्मा और बहन को हैरान कर देता है। मैं यहाँ हूँ, मैं आ गया मम्मा, मैं आ गया। अपने बेटे को देखकर मम्मा चिड़िया की तो चीखें ही निकल जाती हैं। कुकू, कुकू मेरे बेटे, आप जिंदा हो, आप जिंदा हो मेरी जान। मेरा कुकू जिंदा है, मेरा कुकू बच गया, मेरा कुकू घर लौट आया है। वो सब गले लग जाते हैं और मम्मा चिड़िया की रो रो कर हिचकी बंध जाती है। शायद ये खुशी मम्मा चिड़िया के लिए उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी थी। प्यारे दोस्तों, किसी भी मुश्किल में हिम्मत और हौसले से काम लें। मुश्किल समय में ठीक तरह योजना बनाएं, कुकू की तरह बहादुरी से काम लें और मुसीबत का मुकाबला करें। आपका धन्यवाद। आम और जामुन का पेड़ एक दूसरे के पड़ोसी थे। आम का पेड़ जामुन के पेड़ से बहुत प्यार करता था, मगर जामुन का पेड़ थोड़ा घमंडी था।
मेरी जामुन, मेरी गुलाब जामुन सो रही है, थोड़ा तंग करता हूँ इसे।
फिर आम का पेड़ अपनी शाखाओं से जामुन के पेड़ को छेड़ने लगता है। जामुन का पेड़ भी जाग जाता है।
मुझे मालूम है, मुझे मालूम है, तुम सपनों में मुझे ही देख रही थी ना मेरी जामुन।
अपनी शक्ल देखो, कितनी बार कहा है तुम्हारे फल का रंग मुझे पसंद नहीं और ना ही तुम।
मेरा फल बहुत मीठा है और देखो मैं कितना सुंदर हूँ। मुझसे शादी कर लो, हमेशा साथ रहेंगे।
ऐसा कभी नहीं होगा, ये तुम्हारे सपने कभी पूरे नहीं होंगे।
दूसरे दिन चिड़िया वहाँ से गुजरती है। आम के पेड़ को उदास देखकर चिड़िया वहाँ आ जाती है। आम के पेड़, आप इतना उदास क्यों हैं?
मेरी पड़ोसन जामुन कभी मुझसे हंसकर बात नहीं करती। मैं उसे पसंद करता हूँ। मैं शादी करना चाहता हूँ उससे।
अच्छा तो ये बात है, मैं बात करती हूँ उससे। फिर चिड़िया जामुन के पास जाती है। जामुन, क्या आपको मालूम है कि आपका पड़ोसी आम का पेड़ आपको पसंद करता है? वो आपसे शादी करना चाहता है।
चिड़िया, मेरी एक शर्त है।
बताओ बताओ, वो आपकी हर शर्त पूरी करेगा।
मुझे उसके फल का रंग पसंद नहीं। पहले उससे कहो कि अपने फल का रंग लाल करे, फिर ही मैं उससे शादी करूँगी।
चिड़िया फिर से आम के पेड़ के पास जाती है।
सुन लिया चिड़िया, मैंने सब सुन लिया, मगर तुम्हें मेरी मदद करना होगी। प्लीज़ किसी तरह मेरे फलों का रंग लाल कर दो।
आप दोनों की खुशी की खातिर कुछ ना कुछ तो करना होगा। फिर चिड़िया वहाँ से उड़ती है और सीधी इंसानों की बस्ती में रंग बनाने वाले इंसान के पास जाती है। इंसान इंसान, मुझे लाल रंग चाहिए, क्या आप मुझे लाल रंग दे सकते हैं?
अच्छी चिड़िया, मैं ज़रूर देता, मैं आपको लाल रंग ज़रूर बना कर देता, मगर मेरे पास गुलाब के फूल नहीं है। अगर आप मुझे लाल गुलाब के फूल ला दो तो फिर मैं तुम्हें लाल रंग बनाकर दे सकता हूँ।
मैं अभी लाल गुलाब के फूल लेकर आती हूँ। चिड़िया वहाँ से उड़ती है। वो नदी के पास गुलाब के फूलों के पास जाती है। गुलाब के फूल पूरे जोबन भर थे, उनका रंग पूरी तरह लाल था। चिड़िया कुछ फूल लेती है और वापस जाती है। इंसान जी, मैं लाल गुलाब ले आई हूँ, अब आप जल्दी से मुझे लाल रंग बना दें। फिर वो इंसान लाल गुलाब से चिड़िया को लाल रंग बना देता है, जिसे लेकर चिड़िया जल्दी से वापस जाती है। ये लाल रंग है, आप इसे पी लें, इस तरह आपके सारे फलों का रंग लाल हो जाएगा और फिर जामुन आपसे प्यार करने लगेगी।
मुझे मालूम था, मुझे मालूम था, चिड़िया आप मेरे लिए ज़रूर कुछ करोगी।
फिर वो आम का पेड़ वो लाल रंग पी लेता है, जिससे उस पेड़ के सारे ही आम लाल रंग के हो जाते हैं, जिसे देखकर वो पेड़ बहुत खुश था। वो खुशी से झूम रहा था। जामुन का पेड़ भी अपने पड़ोसी के लाल फल देखकर बहुत खुश था।
ये हुई ना बात मेरे दोस्त,
अब आप बहुत सुंदर लग रहे हो, मैं अब आपसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। अब मैं जाऊँ आम के पेड़ जी, अब तो आप खुश हैं ना?
हाँ चिड़िया, आप जाएं, मगर अब मैं जामुन से शादी नहीं करूँगा। मेरे फलों का रंग लाल, सुंदर लाल, और वो ठहरी काली जामुन।
ये सुनकर जामुन रोने लग जाती है। आम के पेड़ रंग बदलने से तुम्हारे तो तेवर ही बदल गए हैं।
मेरे दोस्त, तुम्हारी ये लाल रंगत मेरे कारण हुई है। अगर तुम्हारे फलों का रंग पीला हो तो फिर मैं तुमसे शादी कर सकता हूँ।
ये नई समस्या कहाँ से आ गई?
चिड़िया, मेरी खातिर जैसे वो आम का पेड़ मुझसे प्यार करता था, ऐसे मैं भी अब उससे प्यार करती हूँ। आप किसी तरह मेरे फलों का रंग पीला कर दें, प्लीज़ चिड़िया।
हाँ, मैं कुछ करती हूँ। मैं अभी फिर से इंसान के पास जाती हूँ। चिड़िया फिर से इंसानों की बस्ती में जाती है। इंसान इंसान, आप मुझे पीला रंग दे सकते हैं?
हाँ, मैं ज़रूर देता, मैं ज़रूर देता। अगर मेरे पास सूरजमुखी के फूल होते तो मैं आपको ज़रूर पीला रंग देता।
ये सुनकर चिड़िया इंसान से कहती है, मैं अभी सूरजमुखी के फूल लेकर आती हूँ। चिड़िया जाती है। चिड़िया सीधी सूरजमुखी के फूलों के पास जाती है।
चिड़िया, खबरदार, मेरे फूलों में से कोई फूल ना तोड़ना।
फूलों के राजा, मेरी दोस्त जामुन के पेड़ को अपने फल पीले करना है। प्लीज़ मुझे एक फूल दे दें ताकि मैं पीला रंग बनवा सकूँ। ऐसे वो फूल मान जाता है और चिड़िया एक फूल सूरजमुखी का लेकर वहाँ से चली जाती है। और वो इंसान चिड़िया से सूरजमुखी का फूल लेकर उसे पीला रंग बना देता है। चिड़िया पीला रंग लेकर खुशी खुशी वापस जाती है। ले जामुन, आप ये पीला रंग पी लें। जामुन बहुत खुश होती है और वो पीला रंग पी लेती है। थोड़ी ही देर में जामुन के सारे फल पीले रंग के हो जाते हैं। अब आम का पेड़ भी जामुन को देखकर बहुत खुश हो जाता है और जामुन को भी आम का रंग बहुत अच्छा लग रहा था। मेरी दोस्त जामुन और मेरे दोस्त आम, आप आप दोनों खुश हैं ना?
चिड़िया, तुम्हारी वजह से हम एक दूसरे से मिले हैं, आपका धन्यवाद। चिड़िया, अब आप हमारी शादी भी करवा दें।
फिर चिड़िया उन दोनों की शादी करवा देती है।
मेरी जामुन, मेरी गुलाब जामुन, अब हम हमेशा एक साथ रहेंगे। हाँ मेरे लाल रंग के फल वाले आम, मेरी पीले फल वाली जामुन, ये सब चिड़िया के कारण ही हुआ है जिसने हम दोनों को एक दूसरे से मिलाया है।
फिर वो दोनों पेड़ खुशी खुशी ज़िंदगी गुजारते हैं।